हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। जब किसी शो में लीप आता है तो उसमें सबसे ज़्यादा सर्च होता है कि जिसको हमने इतना प्यार दिया है, जिस जोड़ी को हम इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्या ये हमें लीप के बाद भी नज़र आएंगे? ज़्यादातर होता है कि लीप के बाद वो नज़र नहीं आते हैं, क्योंकि जो है वो बड़े बच्चों का माँ बाप का रोल करते हुए थोड़ा सा टकराते हैं या फिर कहें थोड़ा सा कतराते हैं। ऐसे में जो है वो शो में काम तो करना चाहते हैं, लेकिन बड़े रोल का नहीं। वो माता पिता का रोल पाँच साल के बच्चे का कर सकते हैं, लेकिन बीस साल के बच्चों का माँ बाप का रोल करना हर एक्टर्स पीछे हटता है। ऐसे में उन्हें लगता है कि अगर हमने पॉपुलर शो में भी माँ बाप का रोल कर लिया तो इन फ्यूचर में हमें लोग माँ बाप के रोल में ही पसंद करेंगे, क्योंकि उनकी जो माइंड की छवि होती है वो वैसी ही बन जाती है। और टीवी शो में तो खासकर ऐसा होता है कि घर घर में एक मैसेज जाता है कि जैसी आप स्टोरी दिखाओगे कहीं ना कहीं ये मैसेज जो है घर घर में देखा जाएगा। क्योंकि कुछ टाइम पहले जो है हर शो में जो है ट्रायंगल लव नज़र आ रहा था, फिर जो है किसी ने बाहर कंप्लेन की, तब जाके जो है ये सारी स्टोरियाँ तुरंत बदल दी गई। फिर चाहे उड़ारियन की हो या ये रिश्ता क्या कहलाता की हो या इमली की हो या फिर आपके जो है कोई अदर गुम है किसी के प्यार की भी हो। क्योंकि आपने देखा था कि ट्रायंगल लव हो रहा था ये रिश्ता में जो है आरोही अपने ही जीजा पे या अपनी ही बहन के प्यार को छीनने की कोशिश कर रही थी। उड़ारियन में भी जैस्मीन जो है फतेजो को अलग करने की कोशिश कर रही थी। इमली में भी जो है इमली की जो बहन है वो आदि को पाने की पूरी कोशिश कर रही थी। तो इसीलिए न्यू एंट्री देकर जो है इन्होंने कहानियों को घुमाया है हर एक की। लेकिन उन दिनों trp बहुत अच्छी निकल रही थी, लेकिन घर में ये शो देखे जाते हैं तो नेगेटिव मैसेज पड़ता है। फिर रिश्ते जो घरों में देखे जा रहे हैं वो लोगों का कहना था कि घरों में टीवी ऑन करना अब जब मुश्किल हो गया है, इतनी गंदी स्टोरी दिखाते हैं, तो इसीलिए ये स्टोरी सारी चेंज की गई। लेकिन अगर बात करें गुम है किसी के प्यार में बीस साल का लीप आ रहा है, ये तो आपको पता ही है। हर दिन हर कोई ना कोई एक नया चेहरा सामने आता है कि ये जो है गुम है किसी के प्यार में बीस साल के बाद नज़र आएंगे। लेकिन पहले Fahmaan खान का नाम सुनने में आ रहा था। Fahmaan खान से जब इंटरव्यू लिया तो उन्होंने बताया कि उन्हें बिग बॉस का भी ऑफर मिला हुआ है, लेकिन उन्होंने बिग बॉस मना कर दिया है, वो बिग बॉस में जाना पसंद नहीं करते हैं।
ऐसे में उनसे पूछा कि आपको तो गुम है किसी के प्यार को भी जो है ऑफ़र मिला है। उन्होंने कहा हाँ मुझे ऑफ़र मिला है, लेकिन अभी मैंने ना भी नहीं कहा है और ना ही हाँ कहा है, क्योंकि जो है मैं अपनी एक्टिंग में सुधार लाना चाहता हूँ और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करना चाहता हूँ। एक एक्टर्स की सबसे बड़ी क्वालिटी होती है कि वो हर दिन कुछ नया करे, कुछ नया सीखे। तो मेरे मन में भी अभी यही है। तो हो सकता है कि जो है मैं गुम में नज़र आ जाऊँ और हो भी सकता है कि नहीं आऊँ, क्योंकि मुझे अभी अप्रोच किया गया है, अभी मैं सोच रहा हूँ। ऐसे में जो है कल न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रही थी कि Fahmaan खान को रिप्लेस कर दिया है एक जो है पॉपुलर एक्टर्स ने, वो कोई और नहीं, वो akash jagga हैं। ये आपको नागिन, ससुराल सिमर का या फिर आपको सबसे प्यारे dharampatni में भी नज़र आ चुके हैं, जहाँ पे dharampatni में इनका लुक सभी को बहुत पसंद आया था, जहाँ पे कहा गया था कि आपकी जो बॉडी है वो बिल्कुल बॉलीवुड जैसी बन रही है, तो क्या आप बॉलीवुड में ही जाने वाले हैं? तो ऐसे में उन्होंने कहा बस दुआ करो, क्या पता बॉलीवुड का ही दरवाज़ा खुल जाए। तो ऐसे में जो है न्यूज़ निकल कर आई है कि इनको फाइनल कर लिया है और Satya हर्षद चोपड़ा सेट से जा चुके हैं। आयशा और neil bhatt अभी सेट पर ही हैं, इमोशनली शूट कर रहे हैं, मे भी उनका मिलन दिखाने वाले हैं, जो फैंस काफ़ी लंबे टाइम से वेट कर रहे थे sairat को एक कर दो। ऐसे में न्यूज़ निकल कर आई है कि जो है अगर आप उनके प्रोडक्शन की थोड़ी सी कहानी जानते होंगे तो आपको पता ही होगा कि वो पॉपुलर सितारों को नहीं लेते हैं, वो टैलेंट देखते हैं। आप कोई पॉपुलर हो या ना हो, लेकिन जो है वो टैलेंट को सबसे पहले देखते हैं, ये उनकी सबसे बेस्ट क्वालिटी है। तो ऐसे में उम्मीद थी कि वो पॉपुलर सितारों को तो नहीं लेंगे, वो जो है टैलेंट होगा, क्योंकि पॉपुलरों के अंदर भी क्वालिटी बहुत होती है, लेकिन वो थोड़ा सा पॉपुलर को थोड़ा सा अवॉइड करते हैं। मैंने उनकी ये बात देखी है, या तो वो सैलरी पैकेज इतना नहीं देना चाहते जो पॉपुलर लिस्ट में हीरो या हीरोइन या एक्टर्स या एक्ट्रेस की होती है। तो ऐसे में akash jagga का नाम सामने आया है कि ये जो है गुम का हिस्सा बनेंगे। आप कितने खुश हुए हैं इस न्यूज़ को सुनकर, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।